Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को परपरागण अथवा Cross Pollination के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको परपरागण या Cross Pollination की डिफिनेशन बता देते हैं। तो जब एक पौधे पर उपस्थित पुष्प के परागकण दूसरे पौधे पर उपस्थित पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचकर अंकुरण की सुविधाएं प्राप्त करते हैं तो उसे परपरागण कहा जाता है। अथवा इसको ऐसे समझें कि जब एक पुष्प के परागकण दूसरे पौधे पर उपस्थित पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे परपरागण कहते हैं। मतलब ये कि परपरागण दो पौधों पर उपस्थित पुष्पों के मध्य होता है। एक पौधे पर अगर होगा पुष्प और उसमें परागण हो गया तो स्वपरागण हो जाएगा। तो परपरागण कब होगा? दो पौधों पर उपस्थित पुष्पों के मध्य होता है, अर्थात दो अलग-अलग पौधों पर उपस्थित पुष्पों के बीच जब परागण होता है तो उसे Cross Pollination या परपरागण कहा जाता है। ये दो पुष्पी पौधे जो आप देख रहे हैं, चलिए इसके माध्यम से आपको परपरागण कैसे होता है समझा देते हैं। इसमें मैंने दो पौधे इसलिए लिए हैं क्योंकि परपरागण के लिए शर्त है दो पौधे होने चाहिए, यानी दो अलग-अलग पौधों पर पुष्प लगे होने चाहिए। अब देखिए, इस पौधे पर उपस्थित इस पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर जब किसी न किसी माध्यम, किसी न किसी कर्मक के द्वारा दूसरे पौधे अर्थात इस पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाएंगे तो उसे ही परपरागण या Cross Pollination कहा जाता है। तो अब आपको परपरागण क्या होता है अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। मतलब जब एक पौधे के पुष्प के परागकण निकलकर दूसरे पौधे पर उपस्थित पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे ही परपरागण कहा जाता है। मतलब ये कि परागकणों का एक पुष्प से दूसरे पौधे पर उपस्थित पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया ही परपरागण या Cross Pollination कहलाती है। और परपरागण के लिए या Cross Pollination के लिए पुष्प एक लिंगी या उभयलिंगी हो सकते हैं, किंतु अलग-अलग पौधे पर लगे होने चाहिए। अर्थात परपरागण में पुष्प चाहे एक लिंगी हो या उभयलिंगी हो, लेकिन शर्त यह है कि वह अलग-अलग पौधे पर लगे हों। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो परपरागण दो अलग-अलग पौधों पर लगे पुष्पों के बीच होता है, उसे ही परपरागण कहते हैं। तो परागकणों को एक पुष्प से दूसरे पौधे पर उपस्थित पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचाने के लिए किसी न किसी माध्यम या किसी न किसी कारक की आवश्यकता होती है। तो पर परागण में दो पौधों पर उपस्थित पुष्पों के बीच में परागण होना है, तो वहां पर इतनी दूर किसी न किसी कर्मक या किसी न किसी माध्यम के द्वारा परागण पहुंचेंगे, क्योंकि एक ही पौधे पर लगे नहीं हैं कि गिर जाएंगे, इसलिए किसी न किसी कर्मक या किसी न किसी कारक की आवश्यकता होती है। तो पर परागण के ये कारक, जिन्हें कर्मक भी कहते हैं, सामान्यतः वायु, जल एवं जंतु होते हैं। इन कर्मकों के आधार पर परपरागण को तीन भागों में बांटा गया है। पहला वायु द्वारा परागण अथवा इसको वायु परागण भी कहते हैं। दूसरा जंतुओं द्वारा परागण अथवा इसको जंतु परागण भी कहते हैं। तीसरा जल द्वारा परागण अथवा इसको जल परागण भी कहते हैं। तो पहला है वायु द्वारा परागण या वायु परागण, इसके बारे में जान लेते हैं। तो वायु परागण की विधि तथा अनुकूलन आपको बता देते हैं। अनेक पौधों में पर परागण वायु के द्वारा होता है। वायु के साथ धूल के कणों की तरह परागकण पुष्पों से उड़ाए जाते हैं और उड़ते रहते हैं और दूसरे पुष्पों तक पहुंचते रहते हैं। अर्थात वायु के साथ क्या होता है, जैसे धूल के कण उड़ते हैं वैसे ही परागकण वायु के साथ उड़कर दूसरे पुष्पों तक, दूसरे पौधों के पुष्पों तक पहुंच जाते हैं। इस प्रकार के परागण के लिए पुष्प अनेक अवयव या परागकण विशेष प्रकार से अनुकूलित होते हैं। तो उनके कुछ अनुकूलन आपको बता देते हैं। यानी वायु द्वारा परागित होने वाले पुष्प अलग तरह से अनुकूलित हो जाते हैं, वायु में परागित होने के लिए अनुकूलित हो जाते हैं। तो पुष्पों के अनुकूलन क्या है? वायु परागित पुष्प प्रायः अनाकर्षक तथा छोटे होते हैं, अर्थात ये तड़क भड़क इसमें कोई नहीं होता है, तड़क भड़क विहीन होते हैं और छोटे होते हैं, इसलिए कहा अनाकर्षक होते हैं। वायु परागित पुष्पों में सुगंध, मधु इत्यादि नहीं होते, यानी सुगंध की कोई जरूरत नहीं होती है, मधु की कोई जरूरत नहीं होती है। सामान्यतः नर तथा मादा अंग अलग अलग पुष्पों में होते हैं और ये जो पुष्प होते हैं नर और मादा अंग अलग अलग पुष्पों में पाए जाते हैं तथा ये एक लिंगी पुष्प प्रायः अलग अलग पौधों पर उपस्थित होते हैं या स्थित होते हैं। आपको बता दें, पुष्प सामान्यतः पतझड़ के समय निकलते हैं जब पौधे बिल्कुल नग्न होते हैं और पुष्प तथा उनके जनन अंग आसानी से वायु के संपर्क में आ जाते हैं। जब वो नग्न होंगे, पतझड़ होगा, तो क्या होता है कि आसानी से पुष्प उनके संपर्क में यानी वायु के संपर्क में आ जाएंगे, जिससे परागण हो जाएगा। अधिकतर पुष्प जो होते हैं समूह में निकलते हैं, जैसे मंजरी है, कैटकिन है, ये आदि होते हैं। अब आते हैं नर अंगों में अनुकूलन क्या-क्या होता है। तो वायु परागित पुष्पों में पुंकेसर के पुतंतु प्रायः लंबे हो जाते हैं। जो पुतंतु पुंकेसर का होता है, जो डंठल होता है, वो लंबा हो जाता है, जो वायु के द्वारा परागित होने वाले पुष्प होते हैं, ताकि परागकण वायु से ही पुष्प से बाहर निकाले जा सकें। अर्थात जब पुतंतु लंबा होगा तो पुष्प से बाहर निकला रहेगा। अब जब पुष्प से बाहर निकला होगा तो क्या होगा कि वायु आएगी उसके संपर्क में तुरंत और परागकण बाहर निकल कर बिखर जाएंगे, दूसरे पौधों तक पहुंच जाएंगे।
पुतंतु तथा परागकोशों का अभिलाग प्रायः मुक्त दोली होता है, ताकि हल्की वायुगति में ही परागकोश झूलकर परागकणों को बिखरा सकें। मुक्त दोली यानी हल्के से हवा लगने से ही परागकण बाहर बिखर सकें। जैसे आपको बता दें, गेहूं में होता है, मक्का है, धान है, बाजरा है आदि में वायु द्वारा परागित होता है। ये नर अंगों के अनुकूलन हम आपको बता रहे हैं। परागकोशों में परागकणों की संख्या क्या होती? अत्यधिक होती है। अर्थात वायु द्वारा परागित होने वाले पुष्पों में परागकोशों के अंदर परागकणों की संख्या अधिक होती है, क्योंकि वायु परागण में अनेक परागकण तो व्यर्थ हो जाते हैं, अनेक परागकण जो होते हैं वो खराब हो जाते हैं। परागकण भी शुष्क, छोटे, हल्के तथा धूल के कणों की तरह होते हैं। अर्थात वायु परागित जो पुष्प होते हैं उनके परागकण कैसे होंगे? शुष्क, सूखे होंगे, छोटे होंगे, हल्के होंगे और धूल के कणों की तरह से होंगे, ताकि वायु में आसानी से तैर सकें। आपको बता दें, कभी-कभी जैसे चीड़ आदि में तो परागकण पंख युक्त होते हैं, ये हल्के होने के कारण वायु में आसानी से दूर-दूर तक उड़ सकते हैं, जिससे कि परागण आसानी से हो जाए। अब अगला है मादा अंगों के अनुकूलन। तो मादा अंगों में क्या-क्या अनुकूलन होते हैं? वायु परागित पुष्पों में मादा अंग, जिसे जायांग कहते हैं, आप जायांग के नाम से जाना जाता है, अनेक प्रकार से अनुकूलित हो जाते हैं। उदाहरण के लिए आपको बता दें, वर्तिका प्रायः क्या होती है, इसमें लंबी हो जाती है, ये पुष्प के बाहर निकलती रहे, अर्थात वर्तिका क्या होगी, लंबी हो जाएगी। और वर्तिका के ऊपरी हिस्से पर शीर्ष भाग में क्या होते हैं, वर्तिकाग्र होता है। जब वर्तिका लंबी होगी तो वर्तिकाग्र भी ऊपर आ जाएगा, जिससे जब परागकण उड़कर आएंगे हवा के माध्यम से, वायु के माध्यम से, तो सबसे पहले उसी पर आकर चिपक जाएंगे और परागण हो जाएगा। जैसे क्या होता है, मक्का के भुट्टे में पाया जाता है। अनेक बार वर्तिका व वर्तिकाग्र अत्यधिक शाखित होते हैं, जैसे धान में अत्यधिक शाखित होते हैं वर्तिका और वर्तिकाग्र। अनेक बार वायु परागित पौधों में वर्तिकाग्र पंखदार भी होते हैं, रोम युक्त होते हैं और चिपचिपे होते हैं, जैसे बांस, घास, गन्ना, गेहूं आदि में। तो इस प्रकार से मादा अंगों के अनुकूलन हो जाएंगे। तो ये वायु परागण की विधि और उनके अनुकूलन मैंने आपको बताए हैं। अब आपको वायु परागण के कुछ उदाहरण बता देते हैं जिनमें वायु द्वारा परागण होता है। तो कुछ अनाजों में जैसे गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा आदि वायु द्वारा परागित होने वाले होते हैं। इसी प्रकार ताड़ों में चीड़, मजनू, सफेदा, शाहबलूत आदि होते हैं और बांस, घास, गन्ना आदि भी वायु द्वारा परागित होते हैं। इसी प्रकार वायु परागण के कुछ अन्य उदाहरण में एल्म, बीच, बर्च, हैजल आदि भी होते हैं जिनमें वायु द्वारा परागण होता है। तो इस प्रकार से आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को परपरागण कैसे होता है और परपरागण की परिभाषा तथा परपरागण के अंतर्गत आने वाले वायु परागण के बारे में डिटेल में बताया। अगले वीडियो में आप लोगों को परपरागण या Cross Pollination के अंतर्गत आने वाले जंतु परागण तथा जल परागण के बारे में डिटेल में समझाएंगे।
आपको बता दें कि मेरे चैनल में बायोलॉजी के बेस्ट टॉपिक्स वाले वीडियो अपलोड हैं और साथ ही साथ विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के क्विज वाले वीडियो भी अपलोड हैं, जिसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। तो आशा है मेरे द्वारा बताया गया परपरागण या Cross Pollination आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।